नमश्कार हमारा उत्राखन में आप सभी का सुवागत हैं मैं हूँ आपके सास रश्टी शुक्रा खबरों से पहले नेज़ डालते हैं इस वक्त की सुर्खियों पर करोना को रोकने के लिए जारी है प्रयास रात कारू की वस्तार से दीचान कारे करोना की दवा की सरकार ने रोके विग्याप पान राम देव बोले कम्यूकेशन गयाप मंत्रोले ने सभी माप दंडू को हमने पूरा किया महेंगे पेट्रोल डीजल से याम जनता पेहाल पेट्रोल डीजल की किंग्ति में हुई एक समान लगतार अठार में दीनित तेल के बढ़े दां यूवाओं में नशी किलर छुड़वाने के अनों की पहल एक सप्ता मनाए जाएगा ड्रग जागता सप्ता उत्राखण में कोविट के 103 नए मामले उदम सिंग नगर में निकले सबसे जादा 26 केस राचुमें सक्षितों का आकरा पहुचा 25 के पार उत्राखण में दो दिन की देरी से पहुचा मांसून अगले 48 धंटे में कई जगा बारिश होने का अनुमान मौसम ववाग ने किया अलट आप देख रहे हैं के नियोज खबरों का सार्थी रुकरते हैं खबरों का उत्राखण के मुखमंतित रवेन सिंगरावत ने चकराता वधान सबाच्छेत की वर्चुल सभा को संबोधित किया है मुखमंतिरी ने कोविड-19 के संक्रमण को रोकने के लिए राजसरकार द्वारा किये जा रहा है प्रयासों की जानकारी दी है उन्होंने आर्थिक गदिविधियों को बढ़ाने और किसानों उदियोगों प्रवासियों परेटन से जुड़े लोगों को सहीत आम जान को रा उसके लिए हमने जोस्ता की है तीन मेडिकल कॉलेज इस बीच में हमने एक उद्हम सिंह नगर एक हरिद्वार और एक पिफुरागार तीन मेडिकल कॉलेज इन चार महनों में हमने स्विक्रित कराए और लगबद 400 से अजिब डॉक्टर आप ये देखिए कि 2017 में ये शक्ता कि जो ठीक है वो बासर पसंद है वरतमान में युवाओं में बढ़ रहे नशे के लगब को रोकने के लिए उत्राखन पॉलस द्वारा 22 जून से 22 तक 2020 तक ड्रग जागुता सब्ता मनाये जाएगा ऑपरेशन हो देके चलते युवाओं को जाग रुक किया जाएगा जहां युवाओं नशे के विरोदो बहुत सुन्दर लैब स्वांग बनाया है जिसमें पिथोड़ागर के रैपर विजे जोशी द्वारा इसको गाया दिया है तो कि जाएगाद तो कि लाएगागर आगे जाएगा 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 है पहाडियों को मेरे लगी है कैसी तला पिथारगड पहाडियों का नी बनाना शेडिया पताने चला शेर को कब लगी नाशे की लग पर आम है सब को बताने का नशे के दुस्परी नाम सब को दिखाने का बताने का जटाने का कि जो नशा तु कर रहा हो है सब गलत कि जो नशा तु कर रहा हो है सब गलत सही है क्या तो खुद समझदार है बना जो नशे नी तो तेरी जिंदगी बेकार है अरे परिवार क्या साथ नहीं तेरे भूल गया क्यों तू रिस्तों को हादूब के नशे मा कहा खो गया रे याद है मैं माने क्या सिखाया था बे दुए के नशे में तुने क्या क्या नी उडाया जिन्दगी को तुने क्यों नसे मैं डुबाया माप बाप में तुझे क्या कैनी सिखाया तुने जो भी मांगा वो तुछु को दिलाया पाया के तुने जो आजे कमाया बात की कमाई को नशे में उडाया प्रने की उमर में तुने नशा अपनाया जिंदगी को तुने क्यों नरग में डुबाया जिन्दगी को पीने क्यों तरगना तुपाया, तरगना तुपाया, तरगना तुपाया तू तो मजे ले रिया है, घर में जाके देग, बतन पड़े है, खाली हाँ, दम की ये आदत चो तुने अब पाली, चारस संग दारू, एसी लात क्यो लगा ली, मारता ही स्मैक और बोले ज्वेंट खाली, मजे में सुरू किया, अब आदत बना दी, बुरी आदत छोड़ो, नशेश तुम दूर रहो, सिग्रेट सराब, और स्मैक से बच्चो खितूर हूँ, आद से ले कसम के मैं नसे से दूर हूँ, उदै अभियान एक रन से जगाई, नशे को छुडाया और जिंदगी बनाई, यूद को अपने जाग रू कराया, दक्ष है अपना नशे को रूड के जल में बंद कैदी का एक वीडियो इन दिनों जमकर वाराल हो रहा है, यह वीडियो कोख्यात बदमाश्य चीनू पंडित द्वारा बनाए गया है, जिसमें शहबाज नाम का कैदी जेल परसाशन पर नशे का इंजेक्शन देने के पिटाई का आरोप लगाते हु सवाल यह होता है कि आखिरकार जेल में मॉबाइल कैसे पहुचा वीडियो वारल होने के बाद जेल परसाशन में हरकम हमजगा है, मामले में जॉइंट मजिस्ट्रेट रुड की नमामी बंसल ने बताया है कि अभी कुछ दिन पहले ही सभी कैदियों का स्वास परिक्शन हु जो यह वीडियो फ्रक्रण है इसमें जानकाली लेने गए थे कि इस समय जो बंदी है संबंदि जिसके इसको जिगत सखिये उसके ले ले जाए गया तो उसको प्या समय था रोस्टर रजिस्टर की जाच की गई और साथी साथ जो जेलर है काला काले हो अधे उनसे भी जानक इस परकार से पुरा मामला है तो इस समय में लिखे ताख्या के लिए उनसे आ गया है और लिखे ताख्या से सारे प्रक्रण को जागए बाच्पोर पुलिस और जंगलत की संयूथ टीम ने गाव थापक नगला में दो घरों में छापे मारी करी है खैर के 13 गिल्टे बरामत किये गए पुलिस टीम को देखते ही आरोपी फरार हो गए बरामत खैर गिल्टों की कीमत करीब 50,000 रुपएं आकी जा रहे है आरोपियों के खिलाफ मुकादमा दर्श कर लिया गया है कॉंग्रेस ने आगामे वधान सभा चुनाफ को देखते हुए संगठन को मजबूत करने के साथ ही महिला काल करताओं को भिस जम्मेदारी देकर उन्हें संगठन और पार्टी की रीती नीती से जोड़ कर रखा इसी कड़ी में डोईवाला वधान सभा में कॉंग्रस से जुड़े राजीव गांधी पंचायत राज संगठन की रास्टे संयोजक वापूर्वसांसाद मिनाक्षी नेटराजन की संसुती से संगठन के प्रदेश संयोजक मोहित उन्याल ने डोईवाला की जीवन वाला निवासी कमल जीत कौर को राजीव गांधी पंचायत रास संगठन का देहरादून जिला संयोजक मनूनित किया है महित प्रदेश में संगठन का वस्तार किया जाएगा आज देहरादून परवादून जिले के जिम्मेदारी एक करमटवा प्रक्तिशील महिला को सौब दी करी है बहुत ही हर्स का विशे बासे तो बहुत करते हैं, बासन बड़े-बड़े करते हैं कि महिलाओं को आगे बढ़ाने का मौकर देशा है संगठन, मगर जब पर देने का कोई बास नेतल हाई कोट ने अधिवक्ता दुश्यंत मैनाली वाहरेद्वार निवासी सचीदा नन धबराल वाँन के द्वारा दायर जान हिती आज काओं की वीडियो कॉन्फरेंसिंग की माध्यम से सुनवाई करते हुए नियायमूर्थी सुदानशू धूलिया वा नियायमूर्थी रविंद्र मैठाडी की खंडपीट निराज सरकार को निरेश्ट दिये हैं कि जब तक बोल्ट की सभी परिक्षा पूरी नहीं हो जाती तब तक परिक्षा केंद्रों को प्रते के दिन सेनिटाइस किया जाएग कमई कोट ने ये भी कहा है कि प्रदेश के जिन ग्राम प्रधानों को वारस से लड़ने के लिए फंड अभी तक नहीं दिया गया है उनको 13 जुलाई तक फंड उपलब्द करवाया जाए आज ने ने इस मामले में सुनवाई करते हुए ये अदेशित किया है कि जब तक बोड परिक्षा के दिनों में भी परिक्षा केंद्रों को सेनिटाइस कराना हुआ क्यूंकि वह पूर में कॉरेंटाइन सेंटर थे और सांती ये भी अदेशित किया है कि जो जिन जिनों से प्रदानों को अभी तक फंड प्राफ्त नहीं हुआ है कॉरेंटाइन सेंटर्स के मैंटेनेंस के लिए वह फंड भी अगली तारिक से पहले उनको उपलब दिक्राया जाए और राजिस्टरकार द्वारा शपत्पत्र फाइल किया गया था कि अधिकांश ग्राम प्रदानो हुए तीन मां में चार सीट कोट में पेश करने को कहा है साथ इसाज कोट ने कहा है कि जाच के लिए उत्राखंड आने पर सीमा पर ही पीड़ता को राज सरकार पले सुरक्षा पुलब्द करवाए मामले के सुनवाई मुखिन्याइदीश वेश रंगनाथन वन्याय मूर्त आर्सी खुलबे की खन पेट में हुई चुलब्स कर्दिया गया है और मेरे सवी तर्कों को उना गया और सरकारी वकील की भी सवी तर्कों को सुना है और उसके बाद जो ए मानियाले ने दिया है कि केदारनाद की तरश पर अब बद्रिनाथ भी आने वाले समय में हाई टेक होने जा रहा है सरकार ने मौडल तयार कर लिया है जल्दी केंदर से अनुमती मिलते ही इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू किया जाएगा बतादी की परेटन वभाग ने पहली बार बद्रिनाथ धाम को भव डलों के सविधाओं के साथ संद्री करण के कारिग किये जाएंगे जआए जाएगा फंड नज से बचाने का इंतजाम ठेड़ने म Wish संद्रिय digestive ने में पारकिंग का ने गाल कुछ आ पी बढ़़ j आ colleg隊 कम भूने से शुक्षाध्गन कि भी बढ़ जाती ओ आ और प्रदेश में बढ़ते कोरोना काल के बीच जनता के उपर दोहरी माल पेट्रोल और डीजल को लेकर बढ़ गई है जिसके चलते आज कॉंग्रेस के सान मोडशा के रास्टी उपाद रामकुमार वालिया साहिद पार्टी के कारिकरताओं ने दहरादून डियम आशी सर्वास्तों को बढ़ते पेट्रोल और डीजल के दामों में कटोती के लिए ग्यापन सौपा है साथ हिसाथ केंडर सरकार से अभी कोरोना काल के बीच इस तरीके से पेट्रोल और डीजल के दामों में बहरोत्री ना करने के अपेल करी गई है वैरामकुमार वालिया का ये भी मानना है कि समय दोहरी मार आम जनता के उपर पड़ रही है और अगर सरकार इस समय इस तरीके से दामों में बहरोत्री करेगी तो जनता के लिए परेशानी पैदा हो जाए आज हिंदुस्तान में पहली बार पैंट्रोल के डीजल के दाम लगबग बरावर हो गए इसका मुख्य कारण ये है कि केंदर सरकार की गलत निती है विस्व में सबसे ज़्यादा पैंट्रोलियम पदार्तों पर टेक्स भारत सरकार ने लगा दिया है आज हमारी परमुख मांगे यही थी जो डीजल और पैट्रोल में केंदर सरकार ने मुल्य विर्थी करी है इसको वापस लिया जाए भारत के इतियास में सहथ पहली बार ऐसा हुआ होगा कि डीजल और पैट्रोल के रेट बराबरी पर आ गए है यह पहली बार देश में ऐसा हुआ है और इसका सारा जो दारमदार है वो भाजपा सरकार के उपर जाता है बाजपा सरकार जब से आई है तब से सबसे ज़्यादा जो यह टेक्स वसूल रही है यह डीजल पैट्रोल में ही वसूल रही है देरादून रेलवे स्टेशन पर आने जाने वाले यात्रियों को कोरोना संक्रमें ते यात्रियों से बचाया जा सके इसके लिए रेलवे प्रसाशन की ओर से स्टेशन पर इशर में ही आईसोलेशन वाट बना दिया किया है जहां से स्वास्पभाग के अधिकारियों को जानकारी दे कर उसकी जाज करवाई जाती है खटीमा कोचिंग एसोसीशन के नेचुत में कोचिंग सेंटर और कम्पीटर सेंटर को खोले जानी के मांग को लेकर अपने अपने घरों पर सामोहिक उपवास रखा गया है कोचिंग सेंटर मालिकों का कहना है कि जब होटाइल, रेस्टरेंट, मॉल और सभी दुकाने खुलने की तरच पर हैं तो कोचिंग और कम्पीटर संस्थान भी खुलने चाहिए संस्थान सरकार के दिये हुए नियमों का पालन करने को तयार है सोचल डिस्टेंस, मास्क लगान और सेनिटाइजर कर प्रियोग करके ही पढ़ाया जाएगा कोचिंग और कम्पीटर संस्थान की तुलना स्कूल से नहीं होनी चाहिए इसमें पढ़ने वाले सभी बच्चे बड़े वा समझदार होते हैं नियमों का पालन करते हुए उत्राखन बोल्ड और सीबियस्टी की परिक्षा कराई जा रही है जिससे हजारों चात्र चात्राएं परिक्षा दे रहे हैं उसी तरह से कोचिंग को खोला जाना गलत नहीं होगा कोचिंग का किराया हजारों रुपए चड़ चुका है बंदी के चलते वो भी नहीं दे पा रहे हैं जिसको मार्ट किया जा आज हमने हटिमा कोचिंग असुशिशिशन के नेत्रित में अपने अपने घरों के अमने सामों ही को भुवास रखा है और हमारी सरकार से ये मांग है कि पूरे उत्राखंड में जो है कोचिंग जो है शुट जो है वो शुरू किये ज़ा है जब सरकार होटल चला सकती है बड़ बड़े मौल चल सकते हैं तो हमारी कोचिंग क्यों नहीं चल सकती है हमारी कोचिंग में जो है बड़ बड़े स्टुडेंट पढ़ते हैं और सेनिटाइजर का प्रियोग करेंगे तीन महीने से जो है हमारे पोचिन इस्टूट बंद पड़े हुए है यार उपते हैं च्छटे सब रेक के लिए जल्द हज़र होते हैं आप देख रहे हैं के नियोज ख़बरों का सार्थी राम की जिन्दगी को थोड़ा पड़ भी लीजिए आप उद्दे से भटक रहे हैं सब बोलेंगे सब की सुनेंगे अनुशासन के साथ सवालों की जड़ी अड़ी क्योंकि हमें है देश की पड़ी सुमवार से शुक्रवार शाम छे बजे TV9 भारत वर्ष अब तो सब देख रहे हैं माउंट लिटराज जी स्कूल उन्लाव आप देख रहे हैं की नियोस ख़बरों का सार्थी ब्रेक के बाद एक बफिर से आप सभी कस वागए खबर उदरपर से है जानीजे अस्पताल की नर्स कोरोना पॉस्टिव आई है जिसके बाद पर साशन ने अस्पताल को सील कर दिया है साथी साथ नर्स के संपर्क में आई लोगों का डाटा एक खटा किया जारा नर्स रुदुपुर के घास मंडिक रहने वाली है और फुटेला अस्पताल में काम करती थी युवति की कोरोना जाज रिपोर्ट पॉसिटिव आने के बाद अस्पताल को सील कर दिया गया है स्वास्वभाग नर्स के संपर्क में आई हुए लोगों को चिंहित करके कार में जुट गई है रोडर्पर के स्थाने में गई जब नदर दकने काश्यान इस इसेंपल यह तो व्याइब खायते है इसमें के संभन में खुट आला होस्पतों को फिल कर दिया गया है उसमें जितने भी व्यक्षित सभी अबही और अन्धर दखने के आदेश हुए जो भी नेक्स्ट आदिस होगा उसके अंदर जिप कारवाई की देगे पदमुक्त कर दिया था चांजित क्यांप बताना देशर विद्यादंत जोशी ने बताया कि आरोपी पर केस कर लिया गया है और उसकी गिरफ्तारी के लिए दविश्ट दी जा रही है सुमवार देरात उसे घर से गिरफ्तार कर लिया गया ओदम सिंग्जलर के सेमान खटीमा में उच्छोने आले कि आदेशों के पालन के अनुसार इस्तानी प्रसाशन द्वारा धर्मस्तलों को अतिक्रमण मुक्त करा करने आले में जवाब दाखिल करना था लेकिन लोगडाउन के कारण अतिक्रमण अधूरा ही हट पाया है लोगडाउन के बाद इस्तानी प्रसाशन ने सक्ती करते हुए धूरा पड़े अतिक्रमण के खिलाफ इच्छे तामनी देते हुए इसे हटाने के निर्देश दिये यहां से प्रसाशन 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 था आखिल करना था इसे हैं पहाड के जंद पहाड के जंद पहाड के जन्ता है जंगल एक बर फिर से जलने लगे हैं बागिश्वर जनपत के बैजनात वन रेंच के भेटा जंगल में भीशन आग लगी है जंगल में आग लगतार फैल रही है जिससे जंगली जानवरों के साथ वन संपदा को भारी नुकसान हो रहा है मगर वन विभा का कोई भी अदिकार याग बुझाने नहीं पहुचे हैं इस बाद प्रदेश में फायर सीजन के दौरान वी बरसात के जंगलों में आग की घटनाय कम हुई हैं इसके बावजूद वन महकमा निश्क्रिये बना हुआ है अब आग इतनी जादा भीशन लग चुकी है कि इस पर जल्द काभू नहीं को पहुच सकती है वहीं इस पर प्रदेश में फायर सीजन के दौरान हुई बरसात के चलते जंगलों में आग की घटनाय कम होने के चलते लोगों को राहत मिली है अब तो अब शुचना अमें तो नहीं मिली थी तो अब शुचना अब जो गड़नाय चलबा आया है जो शर्वंत को ही बटाते हैं और लग लग होगी यह अब शुरुवात हो ही रीचती तो अब इस्टाफ आगा तो उसको तेखते हैं पैसे लगी चाले है कि फायर सीजन तो समाप तो यह बारिज का सीजन है तो एक दो दिन बारिज नहीं होने जो जो शुची रहता होगी है बाजबूर में SDM ने अवैद खनन के खिलाफ कारवाई करते हुए एक दरजन से अधिक वहनू और अवैद खनन में लेकते एक स्टोन क्रेशर को सीज कर दिया है प्रसाशन की कारवाई से खनन माफियाओं में हरकंभ मज़ किया है बतादी कि पिछले लंबे समय से प्रसाशन को बाजबूर की कोसी नदी में अवैद खनन की शिकात मिल रही थी जिसके चलते प्रसाशन की टीम को देखते ही खनन माफियाओं में अवैद खनन से भरे वहान को पकड़ लिया और अवैद खनन के लिए प्रोक लगाने के लिए सब्सक्राइब के साथ बैठक करें लेकिन अभी पंडिकम की नदी चल रही है लेकिन कई चेत्रों से अवैद खनन की अभी सिकायत में प्राप्त होड़ी थी तो उसके विगाडिंग में राज में लगाई गई करती है कल हमें फिर सुचना मिली थी आठ बाहन इसमें सीज में तड़के चार बजे के आसबाद 6 बाहन एक क्रेशर पर उनकी बढ़ा आर बीम महां उतारा जा रहा था तो उनको महां सीज किया है और साथ ही साथ जो क्रेशर है उसके विर्द भी कारवई करते वे क्रेशर क को भी सीज कर उसके क्रेश विक्रेश पर रोख लगाए तो बोटन भी फिलाल के लिए इतना ही देखते रहे के न्यूस इंडिया नमश्कार